मैं प्रणाम करता हूं आप सबको। और अभी जो चुनाव बीता, आजकल निष्ठावान नेताओं की नितांत आवश्यकता है देश को, उनकी कमी हो गई है।
स्वागत है।
तो मैंने एक व्यंग निकालने की कोशिश की, आप सबके चरणों में रखता हूं कि एक निष्ठावान नेता ने दूसरे निष्ठावान नेता पर जैसे ही गधा होने का आरोप लगाया, सारे गधों को एक साथ क्रोध आया।
सुनाई नहीं पड़ा। आहा,
एक निष्ठावान नेता ने दूसरे निष्ठावान नेता पर जैसे ही गधा होने का आरोप लगाया, सारे गधों को एक साथ क्रोध आया। गधों के सरदार ने सिर उठाकर समझाया, ढैंचो ढैंचो ढैंचो। गधों के सरदार ने सिर उठाकर समझाया, ढैंचो ढैंचो ढैंचो, लोकतंत्र की गरिमा को सस्ती लोकप्रियता के बदले मत बेचो।
वाह,
गधों के सरदार ने सिर उठाकर समझाया, ढैंचो ढैंचो ढैंचो, लोकतंत्र की गरिमा को सस्ती लोकप्रियता के लिए मत बेचो।
क्या बात है,
अरे हम गधे जरूर हैं, हम गधे जरूर हैं, लेकिन भाषावाद, क्षेत्रवाद, संप्रदायवाद और दंगे फसाद से कोसों दूर हैं। हम गधे जरूर हैं, लेकिन भाषावाद, क्षेत्रवाद, संप्रदायवाद और दंगे फसाद से कोसों दूर हैं। कृपा करके हमें राजनीति में न घसीटें। लोकतंत्र की पवित्र सरिता को निर्मल बहने दें, आदमी को आदमी और गधों को गधा रहने दें। आदमी को आदमी और गधों को गधा रहने दें।
क्या बात है, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, वाह।
आदमी को आदमी। बहुत शुक्रिया। एक छोटी सी रचना और सुनाता हूं, ये ठीक है। मंच पर प्रज्ञा जी हैं, नेहा जी हैं, नेहा द्वय हैं, दोनों नेहा बैठी हुई हैं। इनको समर्पित करता हूं और इनको इसलिए भी समर्पित करता हूं कि लंबे बालों की हिफाजत जो है बहुत बहुत ज्यादा कठिन है।
ये तो स्वयं को भी समर्पित हो सकती है।
हाँ, मैंने समर्पण इनके प्रति है, मेरा बहुत ज्यादा समर्पण है।
स्वागत है, स्वागत है,
मैंने मतलब आप समझिए, लंबे बाल जिसके होते हैं, आप लोग तो लंबे रख भी नहीं सकते हैं, ना रखते हैं, आप तो ऐसे ही हीरो लगते हैं। लंबे बालों की आपको क्या आवश्यकता। लंबे बालों के कारण अक्सर लोग जुओं की समस्या से त्रस्त होते हैं। यह अनुभव मुझे तब हुआ जब मैंने खुद के बाल लंबे किए, तो मैंने एक दवा बनाने की कोशिश की है, वो दवा आप तक पहुंचाता हूं, सुनिएगा। नेहा सुनना।
स्वागत है, स्वागत है।
फटे हुए बेडौल कुर्ते पायजामे से लिपटा एक विचित्र व्यक्ति, फटे हुए बेडौल कुर्ते पायजामे से लिपटा एक विचित्र व्यक्ति जुओं से त्रस्त लोगों को दिलासा दिला रहा था। सड़क के किनारे खड़ा हो चिल्ला रहा था, हुजूर, भैया, बाबू साहब, सेठ जी, माई बाप, कहाँ जा रहे हैं आप?
आहा,
हुजूर, भैया, बाबू साहब, सेठ जी, माई बाप, कहाँ जा रहे हैं आप? तनिक मेरी बातों पर भी ध्यान दीजिए। परंपरागत तरीके से जुए मारने की रामबाण दवा सस्ते में लीजिए। हर आने जाने वाला शख्स उसकी रसीली बातों को ध्यान से सुनता, मुस्कुराता, फिर चला जाता। आखिरकार अमावस्या के रात सी आभा वाली एक सुंदर महिला दवा बेचने वाले के पास आई।
अपने चमकदार रेशमी जुल्फों में हाथ फेरती हुई इतराई, बोली कितने पैसे हुए बताइए, एक पैकेट दवाई मुझे भी चाहिए। बहन जी सिर्फ 150 रुपए में आपका झोटा सवर जाएगा, दवाई खत्म नहीं होगी, जुआ मर जाएगा। महिला ने खरीद ली दवाई, खुशी खुशी अपने घर आई। जैसे ही दवा का डब्बा खोला बस चकित रह गई, अपने ठग जाने का दंश चुपचाप सह गई। डब्बे से एक हथौड़ी, एक पत्थर और एक पर्ची निकली। डब्बे से एक हथौड़ी, एक पत्थर और एक पर्ची निकली, जिस पर लिखा था, अपने बालों की खूबसूरती को और निखारिए, अपने बालों की खूबसूरती को और निखारिए, जुओं को पकड़िए, पत्थर पे रखिए और हथौड़ी से मारिए। जुओं को पकड़िए।
वाह।
मैं बहुत बहुत प्रणाम करता हूं आप लोगों को। मैं बहुत <clears throat> मासूम लोग यहाँ बैठे हुए हैं। देखिए, मासूम और भोले लोगों की बनारस जैसे शहर में तो कोई कमी नहीं है। मेरे घर के ठीक बगल में एक बड़ा भोला और प्यारा सा लड़का रहा करता था, उसकी शादी करा दी गई। मतलब आम लोगों की हो जाती हैं शादियां, भोलों की करवानी पड़ती है। जब उसकी शादी करा दी गई तो वो गया ससुराल अपनी दुल्हन लिवा लाने। ससुराल जैसे पहुंचा तो उसकी सालियों को मजाक सूझा। उसकी सालियों ने उससे कहा कि जीजा, दीदी तो विधवा हो गई। अब वो इतना भोला आदमी वो घर लौट आया। उसकी ना माँ ने पूछा घर आने पर कि बेटा बहू को नहीं लाए? उसने बोला माँ वो तो विधवा हो गई। माँ ने माथा पीट लिया, बोला अरे तुम्हारे रहते हुए कैसे विधवा हो गई? वो इतना भोला था बेचारा, उसने कहा क्यों, मेरे रहते तू भी तो विधवा हो गई है। उसकी माँ ने उसको समझाया, बेटा ऐसी बात नहीं है, मैं तो इसलिए विधवा हो गई कि तेरा बाप मर गया था। अब इसका जवाब सुनना भाई साहब। उसकी माँ ने समझाया, बोला बेटा मैं तो इसलिए विधवा हो गई कि तेरा बाप मर गया था। उसने कहा हो सकता है उसका भी बाप मर गया हो। भोले लोगों के जवाब की कोई मतलब सानी नहीं है भाई साहब। मेरे मन में इन दिनों एक गजल है, वो गजल आप लोगों तक सुनाना चाहता हूं। उसके बाद सीधे सीधे अध्यक्ष जी का काव्य पाठ होगा, क्योंकि ताजा लिखने की कोशिश करता रहता हूं मैं, और वो अगर आप लोगों तक पहुंचे तो बड़ा अच्छा होगा। रैली की भी तैयारी बहुत जोरों पर है। एक छोटी सी गजल आप लोगों के सम्मुख रखता हूं, आपका विशेष आशीर्वाद चाहता हूं। अजब ये हाल है यार, एक एक शेर पे ध्यान दीजिएगा, ये मैंने बड़े दिल से लिखा है कि अजब ये हाल है यारो, मोहब्बत करने वालों का, जरा सी बात पर बरसों का वादा टूट जाता है।
वाह।
अजब ये हाल है यारो, मोहब्बत करने वालों का, जरा सी बात पर बरसों का वादा टूट जाता है। कहीं रहता भरोसा फिर भी रिश्ता टूट जाता है।
कहीं रिश्ता तो रहता है, भरोसा टूट जाता है।
वाह, बहुत बढ़िया,
अजब ये हाल है यारो, मोहब्बत करने वालों का जरा सी बात पर बरसों का वादा टूट जाता है। कहीं रहता भरोसा फिर भी रिश्ता टूट जाता है, कहीं रिश्ता तो रहता है भरोसा टूट जाता है। कहां पे किसका दिल नाजुक, शेर सुनिएगा, कहां पे किसका दिल नाजुक, यहां पे कौन जाने है, कौन लड़ता है किससे और क्या क्या टूट जाता है।
स्वागत है, स्वागत है।
कहां पे किसका दिल नाजुक, यहां पे कौन जाने है, कौन लड़ता है किससे और क्या क्या टूट जाता है।
क्या कहने,
कभी शीशे से टकरा करके पत्थर टूट जाते हैं, कभी पत्थर से टकराता है शीशा टूट जाता है।
बहुत अच्छे, क्या शेर है, वाह, बहुत अच्छे,
कभी शीशे से टकरा करके पत्थर टूट जाते हैं, कभी आवश्यकता है, कभी पत्थर से टकराता है शीशा टूट जाता है।
आहा,
सुनिएगा, एक शेर निकालने की कोशिश की है। महाभारत से लेके अब तलक दुश्मन है भाई ही, महाभारत से लेके अब तलक दुश्मन है भाई ही, मगर अपनों से लड़ने का इरादा टूट जाता है।
वाह, क्या शेर कह दिया, वाह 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 वाह, बहुत अच्छे,
महाभारत से लेके अब तलक दुश्मन है भाई ही, मगर अपनों से लड़ने का इरादा टूट जाता है। कभी धागे के आगे कितने रस्से टूट जाते हैं, कभी रस्से के आगे सारा धागा टूट जाता है, कभी धागे के आगे।
क्या बात है, सारा धागा टूट जाता है,
एक शेर कल्याण तुम्हारी नजर करता हूं। गजब है खेल किस्मत का, जो चाहो मिल नहीं पाता, हमेशा आंख खुलती है तो सपना टूट जाता है। गजब है खेल किस्मत का, जो चाहो मिल नहीं पाता, हमेशा आंख खुलती है तो सपना टूट जाता है।
वाह, पाता,
दीवाने से जुदा होकर दीवानी टूट जाती है, दीवानी से जुदा होकर दीवाना टूट जाता है, दीवानी से जुदा होकर दीवाना टूट जाता है।
वाह, बहुत बढ़िया,
एक शेर वतन के हवाले से निकालने की कोशिश की कि शहादत जब कोई देता वतन की सरपरस्ती में, हमारे देश के रास्ते का रोड़ा टूट जाता है। शहादत जब कोई देता वतन की सरपरस्ती में, हमारे देश के रास्ते का रोड़ा टूट जाता है। बहन रोती है जब राखी का धागा टूट जाता है, किसी की चूड़िया दिल और जोड़ा टूट जाता है।
ओ
बहन रोती है जब राखी का धागा टूट जाता है।
क्या बेहतरीन शेर,
एक शेर और सुनिएगा, शेर आखिर सुनाता हूं कि है दरिया आंख में और दिल के अंदर सब्र का बंधा, है दरिया आंख में और दिल के अंदर सब्र का बंधा, बमुश्किल वक्त में दोनों का नाता टूट जाता है।
स्वागत है।
है दरिया आंख में और दिल के अंदर सब्र का बंधा, बमुश्किल वक्त में दोनों का नाता टूट जाता है। कभी बंधे से टकरा करके लहरें टूट जाती हैं, कभी लहरों से टकराता है बंधा टूट जाता है, कभी बंधे से टकरा करके लहरें। और मक्ते का भी शेर समाप्त फरमाइएगा, हाजिर करता हूं कि कभी बंधे से टकराती है लहरें टूट जाती हैं, कभी लहरों से टकराता है बंधा टूट जाता है। इबादत हम जहां करते हैं करने दो, ये देखा है यहां तो मंदिरों मस्जिद कलीसा टूट जाता है। इबादत हम जहां करते हैं करने दो, ये देखा है यहां तो मंदिरों मस्जिद कलीसा टूट जाता है। कभी तो टूट जाता है यहां दमदार सजदे में, कभी दमदार का उल्फत में सजदा टूट जाता है।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छे।
कभी तो टूट जाता है यहाँ दमदार सजदे में। चलते चलते एक छंद सुनाता हूं जो बड़ा वायरल हुआ था। एक बड़े चैनल से मुझे फोन आया, उसने कहा दमदार भाई रुपया गिर रहा है, इस पर आपको कविता करनी है। मैंने कहा कि ठीक है भाई कर दूंगा। 10 मिनट बाद चैनल से कॉल बैक आया कि जरा इस तरह से कोशिश करिएगा कि मोदी जी के खिलाफ में बात न जाए। मैंने कहा रुपया गिर रहा है, ये अर्थशास्त्र का मामला है, इसमें मोदी जी की क्या गलती। मैंने कहा मोदी जी की कोई गलती नहीं है, रुपये की गलती है, वो गिरा क्यों, मोदी जी की कोई गलती नहीं। मैंने बचाव करने की कोशिश की। मैंने कहा 56 की उम्र में रहीम राम गिर पड़े, हनीप्रीत जानती है इश्क का फितूर है।
आहा, क्या बात है,
56 की उम्र में रहीम राम गिर पड़े, हनीप्रीत जानती है इश्क का फितूर है। एनडी तिवारी का तो डीएनए टेस्ट याद होगा, गिरे थे 86 में, ये किस्सा मशहूर है। 60 रामपाल और 72 में आसाराम, गिरने की सूची हमें ज्ञात तो जरूर है, और बड़े बड़ों को भी हम पाते हैं गिरा हुआ है। रुपया गिरा तो मोदी जी का क्या कसूर है, मैं मोदी जी क्या कर सकते हैं।
वाह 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 वाह, मोदी जी का क्या कसूर।
बहुत बहुत धन्यवाद।